मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आप लोग में से बहुत सारे बच्चे अभी भी परेशान हैं और बहुत सारे बच्चे का डाउट आ रहा है कि सर कुछ मिनिमम मार्क्स बताओ हमारा कि इससे कम आने से हम ड्रॉप लेने का थिंक करें या हमें ये पता लग जाए कि क्या हमें गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट मिल सकता है या नहीं मिल सकता है स्टेट लेवल पे या ऑल इंडिया कोटा से। तो देखो, कटअप जो मेनली होते हैं वो थ्री बातों पे डिपेंड करती है। फर्स्ट थिंग, कितने total number of students attempt कर रहे हैं पेपर। सेकेंड थिंग, पेपर का लेवल कैसा आया था। और थर्ड थिंग कि आपका स्टेट कौन सा है। डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के लिए डिफरेंट डिफरेंट होता है। कई जगहों पे काफ़ी कम जाती है cut off with respect to other. जैसे कि आप मान लो वेस्ट बंगाल हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया, कश्मीर हो गया, आसाम हो गया, इन सब का कट ऑफ थोड़ा सा कम रहेगा। लेकिन कुछ जो स्टेट है जैसे दिल्ली हो गया, बिहार हो गया, यूपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका, तमिलनाडु, हरियाणा भी, इन सब का कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा रहता है इसके रिस्पेक्ट में। तो अगर आप ज़्यादा कट ऑफ वाले स्टेट में बिलोंग करते हो तो आप 15 से मार्क्स 20 मार्क्स अपने को अप कर लेना। अगर आप लो कट ऑफ वाले में बिलोंग करते हो इस स्टेट में तो आप इस के अकॉर्डिंग थिंक करना जो मैं मार्क्स बताने के लिए जा रहा हूँ। देखो, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, जो मिनिमम मार्क्स आया है अभी तक का सामने, हमारे सामने, वो जनरल के लिए 582 मार्क्स आया है, ओबीसी के लिए 524 मार्क्स, एससी के लिए 505 मार्क्स और एसटी के लिए 421 मार्क्स, इतने मार्क्स आए हैं। इससे अगर कम मार्क्स है तो आप ये थिंक कर सकते हो कि आपको शायद इस बार एमबीबीएस सीट नहीं मिलने वाला है। एक दो मार्क्स अगर ऊपर नीचे है तो आप वेट कर सकते हो, लेकिन अगर कुछ ज़्यादा ही गैप है आपके मार्क्स का तो आप नेक्स्ट ड्रॉप के लिए थिंक कर सकते हो या कुछ और कोर्सेज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो उसके लिए थिंक कर सकते हो, लेकिन सीट मिलने के चांसेस कम ही है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जो भी बच्चे हाई कट ऑफ वाले स्टेट में बिलोंग करते हैं आपका 15 से 20 मार्क्स इससे ज़्यादा जाएगा। मैं ये मिनिमम कट ऑफ बताया हूँ कि इससे अगर कम मार्क्स आपका आ रहा है तो सीट मिलने के चांसेस नहीं है। तो जनरली बच्चे थिंक करते हैं कि ओबीसी और जो हमारा जनरल होता है उसका आसपास होता है, एग्जैक्टली आसपास होता है, लेकिन ओबीसी बच्चे के लिए भी मैं वो मिनिमम मार्क्स बता रहा हूँ, जिस मिनिमम मार्क्स से नीचे अगर आपका आया है तो आपको शायद गवर्नमेंट सीट इस बार नहीं मिल पाएगी। हाँ, मैक्सिमम मार्क्स अगर उसके आसपास आपका आया तो ऑब्वियसली मिल जाएगी। कई बार ऐसे होते हैं कि फर्स्ट राउंड में आपको नहीं मिलता है, सेकंड राउंड में नहीं मिलता है, लेकिन थर्ड राउंड तक जाके मिल जाता है। तो जो भी बच्चे आप नए हो इस Channel पे, Channel को SUBSCRIBE जरूर कर लेना। आप आपके काउंसलिंग में मैं हेल्प करूंगा, कितने मार्क्स पे कौन सा कॉलेज मिलने वाला है उसमें जरूर आपको हेल्प मिलेगी। तो अगर कोई भी और क्वेरी हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, नेक्स्ट वीडियो में आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। Wish you all the best.